सो वेलकम गाइस, आज मैं आपको SEO के बारे में बताऊंगा। ठीक है गाइस, ये प्रॉपर एक सीरीज चल रही है SEO की। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हो चैनल को, सो that future के जो आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ठीक है गाइस। सो गाइस, SEO होता है search engine optimization, right. Actually जब हम सर्च इंजन में कुछ सर्च करते हैं तो उसमें जो ऑर्गेनिक रिजल्ट आते हैं वो SEO की हेल्प से ही आते हैं। सो गाइस, जैसे आप देख सकते हो मेरी स्क्रीन पे मैंने यहाँ पे एक कीवर्ड डाला इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स, ये गूगल में मैंने सर्च किया। ठीक है, इसमें शुरू के कुछ आ रहे, आ रहे हैं पेड एड्स, इनको बोलते हैं हम पीपीसी, गूगल एडवर्ड का एक प्रोडक्ट होता है। ठीक है, तो गूगल एडवर्ड क्या है, गूगल का एक प्रोडक्ट है, उसके अंदर ये पीपीसी, इसको पीपीसी बम बोलते हैं। तो शुरू के तीन चार जो ऐड आते हैं वो पीपीसी होता है। उसके बाद वीडियोस आ रहे हैं, वीडियोस भी ऑर्गेनिक का ही पार्ट होता है। उसके बाद मैप आ रहे हैं, मैप भी ऑर्गेनिक एक पार्ट होता है, ऑर्गेनिक का ही पार्ट होता है, ऑर्गेनिक SEO जो होता है। ठीक है, ये SEO ही होते हैं, ऑर्गेनिक रिजल्ट इन्हीं को बोलते हैं। मैप भी ऑर्गेनिक रिजल्ट ही होता है इनफैक्ट। ठीक है गाइस, तो ये आप देख रहे हो ये नीचे भी पेड ऐड आ रहे हैं, ये एड्स जो होते हैं पीपीसी के। ठीक है, तो ये रिलेटेड सर्चेज आ रहे हैं और ये पेजेस आ रहे हैं। आप हंड्रेड नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाओगे तो सारा ये ऑर्गेनिक रिजल्ट होता है। ठीक है, तो SEO इसी को बोलते हैं गाइज। ये ऑर्गेनिक रिजल्ट आप देख रहे हो इस टाइप के, इनको ही हम SEO बोलते हैं। ये भी SEO में आता है सब कुछ। ठीक है, तो यहाँ पे आप किसी भी पेज पे जाओगे तो वो सारा SEO से ही आता है। फॉर एग्जांपल मैं सिक्स पेज पे गया तो ये सारा ऊपर टॉप में वो एडवर्टाइजिंग ही आएगा, पेड एड जो होते हैं उसके नीचे ये ऑर्गेनिक रिजल्ट आते हैं, ये सारा SEO ही होता है। नीचे भी ऑर्गेनिक ये पेड एड आ रहे हैं नीचे। ठीक है गाइस, तो ये हमारा SEO होता है। सो अब बात आती है गाइस SEO के अंदर क्या क्या होता है। ठीक है, SEO के तीन पार्ट होते हैं मेनली, On Page SEO होता है, off page SEO होता है और technical SEO होता है। ठीक है, सो ऑन पेज में ऑन पेज में कुछ आते हैं जैसे मेटा टैग्स होते हैं। मेटा टैग्स वो होते हैं जैसे आप गूगल में सर्च कर रहे हो तो आपको ऊपर ब्लू उसमें कलर में दिख जाता है, थोड़ा कुछ एक लाइन दिखता है, उसके नीचे कुछ टेक्स्ट दिखता है। सो वो टाइटल और डिस्क्रिप्शन होते हैं। ठीक है, सभी वेबसाइट के ऐसे ही दिखते हैं। उसकी एक लिमिट होती है कि इतने कैरेक्टर आप टाइटल में रख सकते हो और इतने कैरेक्टर आप डिस्क्रिप्शन में रख सकते हो। ठीक है, उस लिमिट के बाद वहाँ पे आपका गूगल के सर्च इंजन में वो नहीं दिखेगा, तो इसलिए जो बेस्ट वहाँ पे फिट हो सकता है आपको वही डालना चाहिए।
ठीक है गाइस, उसके बाद आता है यूआई और यूएक्स। यूआई होता है यूज़र इंटरफेस और यूएक्स होता है यूज़र एक्सपीरियंस। आपकी जो website है उसका कैसा इंटरफेस है, क्या उसका डिज़ाइन है, क्या कुछ है, यूज़र को जो चाहिए वो सामने उसको दिख रहा है, इजीली विजिबल है या नहीं है, ठीक है, सो दैट यूज़र वहाँ पे ज़्यादा टाइम स्पेंड कर सके, तो आपका यूज़र इंटरफेस भी अच्छा होना चाहिए। यूएक्स यूज़र एक्सपीरियंस रहता है कि फॉर एग्जांपल वो कुछ सर्च कर रहा है, वो मेन्यू में जाता है, वहाँ पे मेन्यू आपका काम ही नहीं कर रहा है, ड्रॉप डाउन वो खुल ही नहीं रहा है, उसको जो ढूंढना चाह रहा है वो मिल ही नहीं रहा है, ठीक है। तो यूज़र एक्सपीरियंस इस सबसे रिलेटेड है। फॉर्म भर रहा है, फॉर्म में कुछ एरर आ रहा है, वो ना ही एरर मैसेज दिखा रहा है ना ही वो सबमिट हो रहा है, तो इस टाइप की चीज़ें यूज़र एक्सपीरियंस में आती है। उसके बाद आता है पेज यूआरएल्स। पेज यूआरएल्स क्या रहता है गाइज, आपके पेज का जो यूआरएल उसका जो नाम है आपके पेज का, फॉर एग्जांपल आपका SEO course से रिलेटेड पेज है तो उसका प्रॉपर एक नाम होना चाहिए SEO course, ठीक है। या अगर लोकल अगर वो पेज बना हुआ है तो SEO course in Delhi, इस टाइप से यूआरएल जो रिलेटेड नाम है, कीवर्ड अगर उसमें रखो तो बेस्ट है। बाकी कीवर्ड अगर आप नहीं रख सकते हो, बहुत बड़ा कीवर्ड है, तो उससे रिलेटेड जो होना चाहिए वो टर्म उसमें इंक्लूड होनी चाहिए पेज यूआरएल में, ठीक है। कंटेंट ऑप्टिमाइजेशन, कंटेंट ऑप्टिमाइजेशन में आता है कि आपका जो कंटेंट है, आपने कितना कंटेंट डाला हुआ है उसमें प्रॉपर, उसमें एच वन टैग वगैरह, हेडिंग वगैरह उसमें प्रॉपर फॉर्मेटिंग करके रखा हुआ है या नहीं रखा हुआ है। On page SEO में जैसे एच वन टैग होता है, एच टू होता है, एच थ्री होता है, ये एच फाइव तक होता है, तो ये हेडिंग के टैग होता है कि आपने एच वन उसमें इंक्लूड किया हुआ है नहीं है। अगर एच वन है तो उसमें कीवर्ड प्रॉपरली जो प्राइमरी कीवर्ड रहता है वो आपने वहाँ पे दिया हुआ है नहीं है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी होती हैं, ठीक है। प्रॉपरली कीवर्ड जो रहते हैं उसको बोल्ड आपने किया हुआ है नहीं, इंटरनल लिंकिंग आपने कंटेंट में किया हुआ है नहीं किया हुआ है, ठीक है, और उसमें एक्सटर्नल लिंक आप लिंक आपने दिए हुए हैं नहीं दिए हुए। तो इन सारी चीज़ों का हमें ध्यान रखना पड़ता है कंटेंट ऑप्टिमाइजेशन में। और ऐसा नहीं है कि आप दस दो चार लाइन लिख के आप कंटेंट उसको रैंक कराना चाहते हो, प्रॉपर एक लिमिट होती है कंटेंट की, वो भी हम उसमें रख सकते हैं। मिनिमम आपको पाँच सौ छः सौ वर्ड तक, हज़ार तक इतना आप रख सकते हो, ठीक है। अच्छा कंटेंट जो होना चाहिए इंटरेस्टिंग कंटेंट होना चाहिए, सो दैट यूज़र को उसको पढ़ने में भी इंटरेस्ट आए, ठीक है। जो वो ढूंढना चाह रहा है उससे रिलेटेड ही कंटेंट उसमें होना चाहिए ताकि वो उसको पढ़ने में इंटरेस्ट दिखाए। नॉर्मली क्या होता है, यूज़र कंटेंट पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं दिखाता क्योंकि वो प्रॉपर फॉर्मेटिंग में नहीं होता, ना ही वहाँ पे एक आइकन वाली इमेज होती है, ना ही प्रॉपर हेडिंग होते हैं, ठीक है, ना ही प्रॉपर फॉर्मेटिंग रहता है, तो इतना डिटेल में कंटेंट नहीं पड़ता है। लोग क्या करते हैं कि पैराग्राफ में कंटेंट दे देते हैं, बस हज़ार वर्ड लिखे तो हज़ार वर्ड का एक पैराग्राफ बना दिया, वो कंटेंट नहीं, कंटेंट नहीं देना इस टाइप से, कंटेंट इंटरेस्टिंग कंटेंट नहीं होता है इस टाइप के। आपको प्रॉपर फॉर्मेट बनाने हैं, हेडिंग वाले फॉर्मेट बनाने हैं, उनमें इमेज भी लगानी है इंटरेस्टिंग, क्योंकि यूज़र के पास ज़्यादा टाइम नहीं होता, वो दस पंद्रह मिनट आपको कंटेंट पढ़ने में नहीं लगाएगा वहाँ पे।
कंटेंट इंटरेस्टिंग होना चाहिए, विद फॉर्मेटिंग होना चाहिए, हेडिंग वाइज होना चाहिए, और उसका जो रिलेटेड है, जो जो उस टॉपिक से रिलेटेड जो जो सब हेडिंग होने चाहिए वो प्रॉपर उस कंटेंट में होना चाहिए। जब भी आपका पेज एक्सपीरियंस बढ़ेगा और जब भी यूज़र आपको यूज़र जब भी गूगल आपको उसका बेनिफिट देगा, क्योंकि जितना टाइम आपकी वेबसाइट पे यूज़र स्पेंड करता है उसका बेनिफिट आपको गूगल ज़रूर देता है रैंकिंग में। ठीक है गाइस, उसके बाद आता है कीवर्ड ऑप्टिमाइजेशन। कीवर्ड ऑप्टिमाइजेशन में क्या होता है गाइज, आपका जो कंटेंट रहता है उसमें आपको कीवर्ड रखने होते हैं, प्राइमरी कीवर्ड भी आपको रखने होते हैं और सेकेंडरी कीवर्ड भी आपको रखने होते हैं, और लॉन्ग टेल जो कीवर्ड होते हैं वो भी सब आपको रखने होते हैं। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप कीवर्ड स्टफिंग कर दो। कीवर्ड स्टफिंग का मतलब ये होता है आप कीवर्ड ही कीवर्ड बार बार कीवर्ड उसमें दे रहे हो, सर्च इंजन को बताना चाह रहे हो कि you know keyword keyword या नहीं, ये आपको वेबसाइट के लिए डेंजरस हो सकता है, आपकी वेबसाइट पेनलाइज हो सकती है। ठीक है, तो आपको कीवर्ड स्टफिंग नहीं करना है। जहाँ पे लगे कि हाँ यहाँ पे कीवर्ड होना चाहिए, प्रॉपर एक सेंस के साथ कीवर्ड आपको यूज़ करना है। ठीक है, अनयूजुअल तरीके से आपको कीवर्ड यूज़ नहीं करना है कि वहाँ पे कुछ कीवर्ड का मतलब ही नहीं है फिर भी आप कीवर्ड दिए जा रहे हो दिए जा रहे हो, तो वो आपकी वेबसाइट के लिए डेंजरस हो सकता है। वेबसाइट स्पीड ऑप्टिमाइजेशन आता है उसके बाद। वेबसाइट स्पीड ऑप्टिमाइजेशन का मीन्स ये होता है आपका जैसे यूज़र क्लिक करे आपकी वेबसाइट को, वो प्रॉपर एक पेज खुलना चाहिए। ऐसा ना हो कि वो आपका घूम ही रहा है घूम ही रहा है घूम ही रहा है बार बार, यूज़र वेट कर रहा है, ऐसा नहीं होता। यूज़र बंद करके भाग जाएगा, आपकी वेबसाइट नहीं देखेगा, दोबारा विजिट भी नहीं करेगा, और इसका आपको नेगेटिव इसका इम्पैक्ट मिलेगा आपकी वेबसाइट पे। ठीक है, तो इसलिए आपको वेबसाइट की स्पीड ऑप्टिमाइज़ करनी है। काफ़ी सारे टूल आते हैं इससे रिलेटेड, जैसे गूगल स्पीड टूल होता है, ठीक है, और भी काफ़ी सारे टूल होते हैं। वो आने वाले आने वाली वीडियोस में मैं आपको बताता रहूँगा क्या क्या टूल होते हैं। ठीक है, तो वेबसाइट की स्पीड अच्छी होनी चाहिए, वो प्रॉपर क्लिक करते ही खुल जानी चाहिए वेबसाइट, ऐसा ना हो कि वेटिंग वेटिंग चल रही है। ठीक है, ये एक्चुअली कई सारे प्लेटफॉर्म भी होते हैं, जैसे वेबसाइट उसकी वर्डप्रेस की मैं बात करूँ तो वर्डप्रेस थोड़ा स्लो होता है। बेटर रहेगा कि अगर आप वेबसाइट आप बनाओ तो एच टी एम एल या पी एच पी वगैरह में बनाओ। अगर वर्डप्रेस में आप बनाते हो, एक प्रॉपर अच्छे डेवलपर को आप हायर करो और उससे उस, उसकी स्पीड आप ठीक करा लो, अगर बाय डिफ़ॉल्ट आपकी वर्डप्रेस की वेबसाइट की स्पीड ठीक नहीं है तो। ठीक है गाइज, उसके बाद आता है इमेज ऑप्टिमाइजेशन। इमेज ऑप्टिमाइजेशन में क्या रहता है, ये रहता है कि आपकी जो इमेज है प्रॉपर लाइट वेट होना चाहिए और उसमें एक ए एल टी टैग होता है, वो ए एल टी टैग आपकी इमेज में होना चाहिए। उसमें आप इमेज के बारे में बताओगे कि ये इमेज किस बारे में है और उसमें पॉसिबिलिटी आपके कीवर्ड की भी हो सकती है। अगर आपको उसमें लग रहा है कि हाँ यहाँ कीवर्ड भी लगाया जा सकता है तो आप उस कीवर्ड को वहाँ पे लगा सकते हो। ठीक है, ये इसलिए होता है अगर आपकी इमेज वहाँ पे नहीं दिख रही है तो यूज़र को पता चल जाए कि हाँ ये इमेज यहाँ पे है तो किस बारे में है, ये जो पोर्शन है, सेक्शन है वेबसाइट का।
सो, उसके बाद आता है website friendliness on all devices. आपकी website मोबाइल के लिए कंपेटेबल होनी चाहिए, लैपटॉप, डेस्कटॉप और टैबलेट के लिए और टीवी के लिए कंपेटेबल होना चाहिए। ठीक है, आजकल आपको देख रही हो कि जो सर्च करता है गूगल पे इंसान, वो मोबाइल के लिए प्रीफर करता है, मोबाइल पे ही ज़्यादा सर्च करता है। ठीक है, ये 50-50 परसेंट का रेशो है आजकल। 50 परसेंट यूज़र मोबाइल को प्रीफर करता है और 50 परसेंट यूज़र लैपटॉप या डेस्कटॉप को प्रीफर करता है। तो मोबाइल फर्स्ट हो चुका है आजकल। ठीक है, आपकी website प्रॉपर रेस्पॉन्सिव website होनी चाहिए, वो मोबाइल पे अच्छे तरीके से खुले और यूज़र को सामने सब कुछ दिखाई दे क्या क्या डिटेल website में है। सो, इसमें मोबाइल जो रिस्पॉन्सिव रहता है गाइज, वो मोबाइल रिस्पॉन्सिव होना चाहिए आपकी website. ठीक है, जो सारा कंटेंट है वो विजिबल होना चाहिए प्रॉपर, कोई एरर वगैरह वो नहीं आनी चाहिए। मोबाइल का लेआउट भी आप डिफरेंट रख सकते हो। ठीक है, और मोबाइल की पेज स्पीड भी अच्छी खासी होनी चाहिए, सो that click करके यूज़र उस चीज़ को खोल सके अच्छे से। उसके बाद आता है इंटरलिंकिंग। इंटरलिंकिंग क्या रहता है, आपकी website के जो इंटरनल पेजेस होते हैं ना, उनका लिंकिंग रहता है आपकी website के। आपकी website में प्रॉपर जहाँ ज़रूरत है वहाँ पे वो कनेक्ट रहना चाहिए। ऐसा नहीं है कि वो क्लिक करके नोट फाउंड के एरर दिखा रहा है। ठीक है, प्रॉपर एरर फ्री इंटरलिंकिंग होनी चाहिए, जहाँ पे ज़रूरत है उस आपके पेजेस का वहाँ पे लिंक होना चाहिए। सो that इसमें बेनिफिट ये भी रहता है, गूगल आपके सारे पेजेस को क्रॉल कर लेता है। जब इंडेक्स करता है एक पेजेस को, फिर वो अलग अलग लिंक पे भी जाता है, उसका जो बोट होता है वो वहाँ से उसको इजीली इंडेक्स कर सकता है। ठीक है इस website का स्ट्रक्चर जो होना चाहिए आपका यूज़र फ्रेंडली होना चाहिए, सारे मेन्यू प्रॉपर होने चाहिए। तो वो ऐसा ना हो कि एक इन, एक एक पार्ट कहीं दिया हुआ है, दूसरा पार्ट कहीं दिया हुआ है, तीसरा पार्ट कहीं दिया हुआ है। फॉर एग्जांपल डिजिटल मार्केटिंग की अगर कैटेगरी है आपकी website में, तो उससे related SEO, PPC, social media, email marketing, ये मार्केटिंग वो मार्केटिंग उस प्रॉपर ही उस ड्रॉप डाउन में होना चाहिए। तो website का स्ट्रक्चर उसी टाइप से हो, यूज़र फ्रेंडली होना चाहिए, सो that visitor को कोई प्रॉब्लम ना हो और आपकी website वो जल्दी बंद करके ना जाए। उसके बाद गाइज आता है off page SEO. Off page SEO क्या रहता है? Off page SEO ये रहता है, आपको बैकलिंक बनाने होते हैं। ठीक है, आपको बैकलिंक बनाने होते हैं, कंटेंट मार्केटिंग करने होते हैं, उससे और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, वो सब आपको करना पड़ता है। आपको अपनी website की जो एक तरीके से मार्केटिंग करनी होती है, लोगों तक पहुंचाना होता है कि हाँ हमारी ये website है और हम ये ये सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। ठीक है गाइस, तो वो सब ये off page SEO में होता है।
इसमें सबसे पहले हमें बैकलिंक एनालिसिस करने होते हैं। अगर आप किसी भी ओल्ड वेबसाइट पर आप काम कर रहे हो, ठीक है, तो ऑब्वियसली उसके कुछ बैकलिंक बने होंगे, तो आपको वो एनालाइज करना चाहिए उनको कि ये जो वेबसाइट है इसके बैकलिंक प्रॉपर सही बैकलिंक हैं या ख़राब बैकलिंक हैं, हाई क्वालिटी बैकलिंक हैं, लो क्वालिटी बैकलिंक हैं। ऐसा ना हो कि कोई लिंक बैकलिंक ऐसे बने हुए हैं जिससे आपकी वेबसाइट की जो रैंकिंग है वो नीचे जा रही हो। इन सबको बैकलिंक जो चेक करने के कुछ टूल्स होते हैं, जैसे सेम सेमरश होता है, एच रेफ होता है, और भी काफ़ी सारे टूल रहते हैं, ठीक है। उनसे आप बैकलिंक देख सकते हो क्या क्या बैकलिंक बने हुए हैं, ठीक है गाइस। लिंक बिल्डिंग कैंपेन आ जाता है। उसके बाद लिंक बिल्डिंग कैंपेन का मीन्स ये रहता है आपको गेस्ट पोस्ट कर सकते हो आप। गेस्ट पोस्ट क्या रहता है, किसी दूसरे की वेबसाइट पे, किसी दूसरे के ब्लॉग पे जाके आप उसको एक आर्टिकल देते हो, इंटरेस्टिंग नीच, नीच आर्टिकल आप देते हो, वो वहाँ पे उसको पोस्ट करता है और उसको आपको वहाँ पे एक टेक्स्ट में आपको बैकलिंक मिल जाता है, ठीक है। बट क्वालिटी कंटेंट होना चाहिए, कंटेंट नीश, नीश रिलेटेड होना चाहिए, जब भी आपको बेनिफिट मिलेगा। स्पॉन्सरिंग, स्पॉन्सरिंग आता है कि आपने स्पॉन्सर करा किसी को, अपनी वेबसाइट का आपने वहाँ पे लिंक दे दिया है, कुछ उसको पेड कर दिया है, इस टाइप से वहाँ पे उसने आपकी वेबसाइट का किसी दूसरी वेबसाइट पर आपको बैकलिंक मिल गया तो उसके भी बेनिफिट होते हैं, ठीक है। पेड लिंक भी आप ले सकते हो। पेड लिंक होता है कि किसी की वेबसाइट पर आर्टिकल पोस्ट करना है या थोड़ा Introduction देना है या कोई ऐड देना है, ठीक है, डिस्क्रिप्शन देना है, वहाँ पे आप अपना लिंक बना सकते हो। रिव्यूज़ टेस्टिमोनियल होते हैं आपकी, जैसे रिव्यूज़ आप लिख सकते हो और वहाँ पे भी लिंक एक छोड़ सकते हो, ठीक है। या आप एक कंपनी की अपनी प्रोफाइल बना सकते हो, लोग वहाँ पे आ आके अपनी आपकी वेबसाइट के लिए रिव्यूज़ दें, तो ये भी एक तरीका हो सकता है, क्योंकि जब आप प्रोफाइल बनाओगे कंपनी की वहाँ पे भी आप बैकलिंक छोड़ोगे अपना। लिंक एक्सचेंज भी हो सकता है। लिंक एक्सचेंज ये होता है जैसे फॉर एग्जांपल किसी के पास दो वेबसाइट हैं और आपके पास भी दो वेबसाइट हैं, आप अपनी एक वेबसाइट का वेबसाइट बी के साथ लिंक करना चाह रहे हो और वेबसाइट जो ए है उसका लिंक आप लगा रहे हो, ये होता है। ऐसा नहीं है कि आप दो वेबसाइट है उनका आपस में लिंक एक्सचेंज वो, वो वाला लिंक एक्सचेंज नहीं होगा। ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसी वेबसाइट का उस पर और उसकी वेबसाइट का उस पर लिंक, उस वेबसाइट का जो दूसरे उसके पास यूज़र के पास वेबसाइट है उस पर आपको अपना बैक लिंक लगाना है, ठीक है। और उस जो पहले वाली वेबसाइट है उसका बैकलिंक आप अपनी वेबसाइट पे लगा सकते हो। इस टाइप से लिंक एक्सचेंज हमें करना है। आर्टिकल पोस्टिंग होता है। उसके बाद आर्टिकल पोस्टिंग में क्या रहता है, आप एक आर्टिकल लिखते हो, अच्छा आर्टिकल लिखते हो, कुछ आर्टिकल वेबसाइट्स रहती हैं जो आर्टिकल डायरेक्टरीज रहती हैं, उन पे जाके आप आर्टिकल पोस्टिंग आप कर सकते हो।
उसके बाद आता है क्लासीफाइड website रहती है। क्लासीफाइड में कुछ ऐड आप देते हो कि हम ये ये सर्विस या प्रोडक्ट हम बेच रहे हैं, हम ये ये सर्विसेज देते हैं, ये ये हमारे चार्जेस हैं, और वहाँ पे अपनी website का लिंक आप छोड़ देते हो। website का लिंक पेज का, वो पर्टिकुलर पेज का लिंक रहेगा जिसको आप SEO में रैंक आप कराना चाह रहे हो, ठीक है। उसके बाद ब्लॉग कमेंटिंग आ जाता है। कोई पोस्ट आप ब्लॉग पढ़ रहे हो तो वहाँ पे आप रिव्यू शेयर कर सकते हो और वहाँ पे अपनी website का लिंक आप बैकलिंक छोड़ सकते हो, ठीक है गाइज। तो इस टाइप से ये बैकलिंक काम करते हैं कमेंट पे। क्वेश्चनिंग एंड आंसरिंग website होती हैं कुछ, जैसे कोएरा डॉट कॉम है, वहाँ पे जो क्वेश्चन ऑलरेडी पोस्टेड है उनका आंसर देते टाइम आप वहाँ पे एक बैकलिंक आप छोड़ सकते हो। गाइज ये सब जो मैं आपको बता रहा हूँ ये थोड़ा क्वालिटी वे में होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप आप स्पैमिंग कर रहे हो, बस आप जो रिप्लाई कर रहे हो आप लिंक के साथ ही कर रहे हो, कुछ अनरिलेवेंट आप कर रहे हो, तो वो नहीं। जो उसको पढ़ रहा है एटलीस्ट गूगल जो कुछ भी पढ़ रहा है, कोई इंसान भी उसको पढ़ रहा है तो उसको लगे कि हाँ ये जेन्युइन तरीके से पोस्ट किया हुआ है सब कुछ। ऐसा नहीं है कि बस आपको बैकलिंक ही छोड़ना है, हटा देगा वो अगर आप ऐसा सब करोगे। स्पैमिंग नहीं होनी चाहिए। प्रोफाइल लिंकिंग आता है उसके बाद। प्रोफाइल लिंकिंग में क्या रहता है, जब आप अपनी प्रोफाइल बनाते हो ना किसी भी website पे, तो एक वहाँ पे बायो का पोर्शन होता है, बायो के सेक्शन में जाके आप बैकलिंक अपनी website का आप छोड़ सकते हो वहाँ भी। वो भी थोड़ा और जेन्युइन तरीके से होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि आप वहाँ पे स्पेशली वो सभी बैकलिंक आप बना रहे हो। तो ये क्योंकि ये सारी चीज़ें चेक होती हैं एक्चुअली, website ओनर चेक कर लेगा, उसको लगा कि हाँ ये तो बैकलिंक ले रहा है, ये जेन्युइन तरीके से नहीं ले रहा है, तो वो डिलीट कर देगा आपके प्रोफाइल को। उसके बाद आती है सोशल मीडिया प्रेजेंस भी आपकी होनी चाहिए, आपकी website के प्रॉपर पेजेस वगैरह बना होना चाहिए, ठीक है, और website का लिंक भी होना चाहिए उन पेजेस पे प्रोफाइल में, ठीक है। इस टाइप के आप पोस्ट भी कर सकते हो website जो फेसबुक वगैरह जो पोस्ट रहता है ना पेजेस पे अपडेट करना, वो सब आप कर सकते हो, तो वहाँ से भी आपको एक बैकलिंक मिल जाते हैं। ये काफ़ी पावरफुल बैकलिंक होते हैं, तो डेली बेसिस पर अगर आप अपडेट करते रहोगे अपने सोशल मीडिया पेजेस को तो वो काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट उसका रहेगा, ठीक है। उसके बाद बिजनेस डायरेक्टरीज आती हैं, बिजनेस डायरेक्टरी सबमिशन, जैसे बिजनेस डायरेक्टरीज होती हैं, जैसे जस्ट डायल होता है, सुलेखा होता है, और भी काफ़ी सारी अच्छी खासी जो बिजनेस डायरेक्टरीज रहती हैं जो आपकी बिजनेस को लिस्ट करती हैं वहाँ पे, वहाँ से आप बैकलिंक ले सकते हो। उसके लिए आपको प्रोफाइल बनाना पड़ेगा और वहाँ पे आपको लिस्टिंग Introduction वगैरह वो सब देना पड़ेगा, वो आपको करना ही पड़ेगा। वहाँ पे जेन्युइन तरीके से जाके आप बैकलिंक ले सकते हो। फोरम आते हैं, फोरम में जाके आप बैकलिंक छोड़ सकते हो। वहाँ पे किसी कोई क्वेश्चन या डिस्कशन फोरम वहाँ पे चल रहा है, वहाँ पे जाके आप जेन्युइन तरीके से वहाँ पे बैकलिंक आप छोड़ सकते हो, ठीक है गाइस। तो ऑफ पेज में बैकलिंक का एक बड़ा रोल होता है, ठीक है।
और भी काफ़ी और चीज़ें भी आती हैं इसमें, जैसे जो वही मैंने आपको बताया कि कंटेंट मार्केटिंग करना होता है। ऑफ पेज में कंटेंट मार्केटिंग ही मेन हमारा पर्पज़ रहता है, क्योंकि हमें हमारा जो website का कंटेंट है या कुछ भी हमारे बारे में सर्विसेज का कंटेंट है वही हमें मार्केट करना होता है और उसी से हमारे हमें लिंक्स मिलते हैं, बैक लिंक्स मिलते हैं। ऑफ पेज वही होता है एक्चुअली। सोशल मीडिया मार्केटिंग आप कर सकते हो, आपका जो पोस्ट है फेसबुक की पोस्ट, उसको इस टाइप से आप लिखो कि लोग उसको शेयर करें। या कंटेंट मार्केटिंग में अगर आप कर रहे हो तो इस टाइप का आप कंटेंट लिखो कि लोग उसको कमेंट करें, शेयर करें, ठीक है। इस टाइप का ये सब आपको करना चाहिए off page SEO के लिए। वीडियो मार्केटिंग आप देख रहे हो आजकल काफ़ी वीडियोस में मार्केटिंग होती है, तो ऐसी वीडियो आप बनाओ इफेक्टिव वीडियो कि लोग उसको शेयर करें। गेस्ट ब्लॉगिंग आप कर सकते हो, दूसरों की website पे जाके उनको कंटेंट आप दे सकते हो, आर्टिकल लिख सकते हो उन लोगों के लिए, वहाँ पे आप वीडियो भी डाल सकते हो, कंटेंट भी डाल सकते हो, सारी चीज़ें आप वहाँ पे डाल सकते हो। ग्राफिक्स शेयरिंग आती है, ग्राफिक में आप इन्फोग्राफिक आप बना सकते हो, ठीक है। इन्फोग्राफिक्स क्या रहता है, एक अच्छा website सॉरी एक अच्छा ग्राफिक्स बनाना होता है, उसमें कुछ भी आप उसमें कुछ जोक्स लिख सकते हो अपने फील्ड से रिलेटेड, या कुछ भी आप लिख सकते हो सो that user को अच्छा लगे और उसको शेयर भी करें, आगे कमेंट भी करें एटलीस्ट, ठीक है। तो इस टाइप के गाइज ये ऑफ पेज जो SEO है हमारा मार्केटिंग जो रहता है, कंटेंट मेन मुद्दा कंटेंट मार्केटिंग से रिलेटेड इसमें रहता है। हम दूसरों लोगों तक अपने अपने बिजनेस को, अपने कंटेंट को मार्केट करते हैं सो that हमें उसका कुछ बेनिफिट मिले, लिंक मिले, बैक लिंक मिले, एटलीस्ट यूज़र क्लिक करके शेयर तो करे ही ना आपकी website को, विजिट करे, कुछ भी करे, तो वो सारी ऑफ पेज एक्टिविटीज़ में आ जाता है। उसके बाद आ जाता है guys technical SEO. Technical SEO क्या रहता है, थोड़ा टेक्निकल रहता है, उसको कुछ टेक्निकल लोग करते हैं, जैसे website डेवलपर वगैरह कर सकते हैं। बाकी कुछ जो SEO रहते हैं उनको भी टेक्निकल नॉलेज होती है तो वो भी कर सकते हैं, ठीक है। इसमें सबसे पहले आता है स्कीमा। स्कीमा क्या रहता है, स्कीमा हमारी website में जो गूगल के सर्च रिजल्ट आते हैं उनमें कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना होता है। जैसे आपने कुछ सर्च किया, website में ऊपर टाइटल आता है, डिस्क्रिप्शन आता है, डिस्क्रिप्शन के नीचे आपको कुछ लिंक दिखते हैं, जैसे स्टार रेटिंग रहती है, कुछ स्टार रेटिंग रहती है, रिव्यूज़ वगैरह की स्टार रेटिंग रहती है, और कुछ लिंक भी होते हैं जैसे कॉन्टैक्ट अस, प्राइसिंग वगैरह, एफ ए क्यूज़ वगैरह, इस टाइप के लिंक आते हैं, या प्रोडक्ट के प्राइस भी आते हैं कुछ ई कॉमर्स website पे, तो वो सारा स्कीमा होता है एक्चुअली, ठीक है। उसके बाद पेज स्पीड ऑप्टिमाइजेशन भी आ जाता है इसमें, क्योंकि ऑन पेज में जैसे लास्ट टाइम हमने डिस्कस किया था वो ऑन पेज का पार्ट भी है और वो टेक्निकली होता है एक्चुअली। कोई नॉर्मल SEO उसको नहीं कर पाएगा, तो उसको कोई डेवलपर वगैरह या डिज़ाइनर वगैरह वही सब उस चीज़ को कर पाते हैं।
पेज स्पीड ऑप्टिमाइजेशन में काफ़ी सारी चीज़ें आते हैं, इमेजेस का ऑप्टिमाइजेशन आता है, कंटेंट ऑप्टिमाइजेशन, ये सारी चीज़ें उसमें आ जाती है। आपकी website क्लिक करके खुलना चाहिए एटलीस्ट एक सेकंड के अंदर, या कुछ लिमिटेड टाइम होता है उस पर्टिकुलर टाइम के अंदर आपके website खुलना चाहिए। ऐसा नहीं है कि घूम ही रहा है कर्सर, घूम ही रहा है, website खुल ही नहीं रही है, क्योंकि website को यूज़र क्लोज करके चला जाएगा, वो आपकी website दोबारा विजिट भी नहीं करेगा, तो ये नेगेटिव इम्पैक्ट उस पर पड़ता है। उसके बाद आता है गूगल सर्च कंसोल। ठीक है गाइस, गूगल जो सर्च कंसोल होता है वो क्या रहता है, हमारे SEO को ट्रैक करने के लिए यूज़ होता है। SEO ट्रैक कितना करता है, जैसे कोई क्वेरी से सर्च हो रही है आपकी website, ठीक है, तो उसमें बता देगा कि आपकी website इस कीवर्ड से सर्च हुआ है गूगल में, कौन कौन से कीवर्ड से आपकी website रैंकिंग में आ रही है, तो वो सारा रिपोर्ट गूगल सर्च कंसोल ही हमें देता है। ठीक है, और भी सारी काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जो गूगल सर्च कंसोल से हम बनाते हैं, जैसे साइट मैप सबमिट करना या बैकलिंक भी हम गूगल सर्च कंसोल से ट्रैक कर सकते हैं, कौन सा इनबाउंड है कौन सा आउटबाउंड है। ठीक है, इस टाइप से काफ़ी सारी चीज़ें हम गूगल सर्च कंसोल की हेल्प से हम ले सकते हैं। ट्रैफिक भी उसमें पता चल जाता है कि कितने क्लिक हमारी website पे हुए हैं। ठीक है, ये काफ़ी ओल्ड ट्रैफिक दिखाता है, ऐसा नहीं है कि अभी आप क्लिक कर रहे हो तो अभी वो दिखा देगा गूगल सर्च कंसोल में, ऐसा नहीं है। और कितना भी जो उससे किसी भी पीरियड का आप उससे ट्रैक कर सकते हो कि इस महीने में हमारी website पे कितना ट्रैफिक था, तो वो सब गूगल सर्च कंसोल से ही हमें पता चलता है। उसके बाद आता है गूगल एनालिटिक्स। गूगल एनालिटिक्स क्या रहता है, ये आपको ट्रैफिक दिखाता है website में, लाइव ट्रैफिक ये दिखाता है। जैसे कि आपकी website पे अभी इस टाइम कितने लोग हैं लाइव, ठीक है, वो आप गूगल एनालिटिक्स से आप ट्रैक कर सकते हो। आपकी website को किस किस कंट्री से विजिट किया गया है, किस किस सिटीज़ से विजिट किया गया है, किस किस रीजन से विजिट किया गया है, वो सब गूगल एनालिटिक्स दिखाता है, दिखा देता है। कहाँ से आपकी website पर ट्रैफिक आ रहा है, फेसबुक से आ रहा है, इंस्टाग्राम से आ रहा है, व्हाट्सअप से आ रहा है, कहाँ से ट्रैफिक आ रहा है आपकी website पे, वो सारा डिटेल हम गूगल एनालिटिक्स से हम ले सकते हैं। उसके बाद आता है रोबोट डॉट टी एक्स टी होता है, ये एक फ़ाइल होती है, टेक्स्ट फाइल होती है एक्चुअली। ये हम रूट डायरेक्टरी में लगाते हैं और website को या गूगल सर्च बोर्ड को हम ये बताते हैं कि हमारी ये website का पार्ट गूगल में नहीं दिखना चाहिए। और भी इसके अलावा काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कोई website का आपका पेज है, आप नहीं चाहते हो कि वो गूगल में आए, तो इस टाइप से हम वहाँ पे से ब्लॉकिंग हम कर सकते हैं। कंप्लीट website भी हम ब्लॉक कर सकते हैं इसकी हेल्प से। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, वो आने वाली वीडियोज़ में वन बाय वन आपको बताता रहूँगा। उसके बाद आता है साइट मैप। साइट मैप क्या रहता है, एक तो H T M L site map होता है, एक X M L site map होता है। वो हमें सर्च कंसोल में सबमिट करना पड़ता है सो दैट हमारी website के सारे पेजेस स्क्रॉल हो जाएं इफेक्टिवली। ठीक है, तो इससे क्या रहता है, सर्च बोर्ड को पता चल जाता है कि इसकी website में इतने सारे पेजेस हैं, उनको क्रॉल करना है।
ठीक है, उसके बाद एरर ऑन website आता है। एरर ऑन website का मीनिंग है, जैसे आपकी website एच टी एम एल में बनी हुई है या किसी भी टेक्नोलॉजीज में बनी हुई है, वो प्रॉपर जो टेक्नोलॉजीज के सिंटैक्स रहते हैं वो एरर नहीं होने चाहिए उसमें। ठीक है, इसके काफ़ी सारे टूल भी आते हैं, टूल से आप चेक कर सकते हो कि website में कितनी एरर है या नहीं है। उससे रैंकिंग में गाइस बड़ा इफेक्ट पड़ता है। अगर website में आपकी एरर बहुत ज़्यादा एरर है, ठीक है, तो आपकी website रैंक करने में प्रॉब्लम करेगी। अगर एरर नहीं है तो आप website चांसेस रहते हैं कि वो हाई पोजीशन पर रैंक करे और रैंक करे आपकी website को। ठीक है, अब आ जाता है ब्लैक हैट SEO क्या होता है, वाइट हैट SEO क्या होता है। गाइस किसी भी काम को करने के लिए दो तरीके होते हैं, अच्छा तरीका होता है, बुरा तरीका होता है। बुरा तरीका ज़्यादा लंबे टाइम तक नहीं चलता है, कभी ना कभी आप पकड़े ही जाओगे उस चीज़ को। ठीक है, अच्छे तरीके से आप काम करोगे, लॉन्ग टर्म काम रहेगा, वो चलता ही रहेगा। ठीक है, वही चीज़ सेम चीज़ ब्लैक हैट SEO में होता है। ब्लैक हैट SEO अनएथिकल होता है, वाइट हैट SEO एथिकल होता है। ब्लैक हैट SEO कुछ दिन तक चलेगा, आपको एक तरीके से धो-, धोखा देना होता है गूगल को। कुछ दिन आपकी website रैंक कर जाएगी कुछ टाइम दिन के लिए, उसके बाद आपकी website परमानेंट या कुछ मतलब रैंक नीचे आ जाएगी। तो वो ब्लैक हैट तरीके होते हैं, वो यूज़ नहीं करने चाहिए। अगर आपको कुछ दिनों के लिए SEO करना है, टॉप में रैंक करना है, तो आप वो चीज़ कर सकते हो। बाकी मैं आपको सजेस्ट करूँगा वो चीज़ आप कभी भी यूज़ ना करो। इसमें स्पैमिंग, स्पैमिंग होता है एक्चुअली ये सब ना। स्पैमिंग आप करते हो, उल्टे सीधे लिंक बनाते हो, गूगल को कुछ दिन के लिए उसको लगता है कि हाँ, क्योंकि बोट है गूगल है ना, एक तरीके से जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रहता है उसकी जो बोट है इस टेक्नोलॉजीज पे काम करता है, तो उनको लगता है लिंक बनाए, जेन्युइन लिंक ही होता है। कुछ दिन बाद उसको जाके जब ट्रैक करते हैं कि हाँ ये गलत लिंक है, जब वो आपकी website को पेनल्टी लगाते हैं, आपकी website की रैंकिंग नीचे आ जाती है बहुत, या परमानेंटली भी आप हट जाते हो गूगल से। ठीक है, परमानेंट का मीनिंग ये है, अगर बैक ख़राब बैक लिंक बना रहे हो तो उन बैक लिंक को हटाओगे जब भी आपके कुछ चांसेस बनते हैं गूगल में रैंक करने के लिए। वाइट हैट SEO नॉर्मल तरीके से होता है, जो जेन्युइनली काम करके आता है। आप धीरे धीरे अच्छे खासे आप काम करते रहोगे तो आपकी website धीरे धीरे प्रोग्रेस करती रहेगी। ठीक है गाइस, तो ये तरीके होते हैं इसमें। उसके बाद डिस्कस कर लेते हैं पेनल्टी क्या होती है। पेनल्टी रहता है अगर आप स्पैमिंग कर रहे हो, ब्लैक हैट SEO कर रहे हो, तो गूगल आपकी website को पेनल्टी लगा देगा। अब पेनल्टी दो तरीके की होती है, मैनुअल पेनल्टी होती है और ऑटोमेटिक, ऑटोमेटेड पेनल्टी होती है। मैनुअल क्या रहता है, मैनुअल में वो आपको इन्फॉर्म भी करते हैं, गूगल सर्च कंसोल में आप जाके मैनुअल एक्शन में आप जाके देख सकते हो कि आपको मैनुअल पेनल्टी लगी है या नहीं है, क्योंकि वहाँ पे वो आपको इन्फॉर्म भी करते हैं गूगल, तो वो वहाँ पे एक मैसेज आ जाएगा आपको कि किस रीजन से आपकी website डाउन है। ठीक है, ये मैनुअल पेनल्टी रहते हैं।
उसके बाद आ जाती है automated penalty. Automated penalty Google का बोट लगाता है जो उसका एआई बेस्ड रहता है, ठीक है। उसका उसका पता लगाना काफ़ी मुश्किल होता है, नहीं भी लग सकता है पता, क्योंकि वो उसके जो बोट रहते हैं वो सब करते हैं काम। जैसे आप लिंकिंग स्पैमिंग आप कर रहे हो, ठीक है, अननेचुरल लिंक बिल्डिंग कर रहे हो, डुप्लीकेट कंटेंट यूज़ कर रहे हो, कीवर्ड स्टफिंग कर रखा है, हिडन टेक्स्ट आप यूज़ कर रहे हो, तो वो वो इस केस में आपकी ऑटोमेटेड पेनल्टी लगेगी, वो आपकी रैंकिंग बहुत ज़्यादा नीचे आ जाएगी। इसको चेक करने के लिए कुछ टूल्स भी होते हैं, जैसे पेंगुइन टूल होता है, ठीक है, मोज कास्ट होता है, एस सी एम रश सेंसर होते हैं। तो ये टूल्स रहते हैं गाइज, इन पे जाके आप कुछ आपको पता चल सकता है कि क्या कैसे आपकी website की रैंक नीचे गई है, ठीक है। उसके बाद आ जाता है ड्यूरेशन क्या होती है SEO की, आपको कितने टाइम तक SEO करना चाहिए। गाइज एक ये रेगुलर प्रोसेस होती है। इनफैक्ट अगर आप On Page SEO कर रहे हो वो वन टाइम हो सकता है, ठीक है। Technical SEO कर रहे हो वो भी वन टाइम हो सकता है। बाकी off page SEO आप कर रहे हो ये रेगुलर प्रोसेस रहता है, जब तक आप काम करते रहोगे आपकी रैंकिंग ठीक ठाक ऊपर नीचे होती रहेगी। काम आप छोड़ दोगे तो वो रैंकिंग नीचे नीचे ही आती रहेगी, क्योंकि आपसे आगे आपका कंपटीटर निकल जाएगा। तो ये रेगुलर होता है, आपको रेगुलर रेगुलर कंटेंट मार्केटिंग करता रहना पड़ेगा, जिससे आपके बैकलिंक website पे बनते रहें, तभी आपकी website ऊपर टॉप पे टिकी रहेगी। अदरवाइज़ आप काम करना छोड़ दोगे तो वो नीचे नीचे आती रहेगी, ठीक है। तो ये रेगुलर प्रोसेस होता है, ये आपको करता ही रहना पड़ेगा। आपको सर्च इंजन पे बने रहना है तो आपको करते ही रहना पड़ेगा। इसके पास इसके अलावा आपके पास कोई चारा नहीं है, ना ही इसका कोई शॉर्टकट है, ना इसका कोई इसमें कोई जादू हो सकता है, ना ही कुछ हो सकता है। कुछ लोग कंफ्यूज करते हैं कि आप पेड मार्केटिंग कर दो, पेड ऐड चला दो, आपका SEO भी हो जाएगा, वो भी हो जाएगा। इससे पेड एडवर्टाइजिंग करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपकी website ऊपर रैंक करने लगेगी। थोड़ा बहुत अगर आप सोशल मीडिया पे आप करते हो तो उससे थोड़ा बहुत बेनिफिट मिलता है, वो भी आप ऑर्गेनिक तरीके से करोगे, जेन्युइन तरीके से करोगे, तभी आपको आपकी website को बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। सोशल मीडिया से भी अच्छा खासा बेनिफिट मिलता है ऑर्गेनिक रैंकिंग में, ठीक है, क्योंकि गूगल देखता है कि ये बंदा ये मार्केटिंग कर रहा है तो कुछ उसको बेनिफिट दिया जाए, ठीक है गाइज। तो ये एक प्रॉपर सीरीज चल रही है SEO में। आने वाले वीडियोस में मैं इसके अलावा और सारी चीज़ें आपको बताऊंगा, जैसे ऑन पेज का, ऑफ पेज का, कि कैसे कैसे लिंक बनाने होते हैं, कैसे कैसे ऑन ऑन पेज करना होता है। तो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको आने वाली वीडियोस में आपको बताता रहूँगा। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को अगर आपको लाइक है तो लाइक कर देना, और नीचे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो और अदर वीडियो आपको कैसा लग रहा है। अगर आपकी कुछ स्पेशल वीडियो की डिमांड है तो वो भी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है गाइस। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।